नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल JanKari junction पर। भारत में वैसे तो कई शहर है तथा हर शहर की अलग ही पहचान होती है, परंतु हर शहरों में कई कमियां भी होती है। लेकिन क्या आपको पता है भारत के 10 ऐसे शहरों के बारे में जो रहने के लिए बहुत ही अच्छे माने गए हैं? आज हम आपको भारत सरकार द्वारा जारी की गई ईज़ ऑफ living index के अनुसार 10 लाख से कम आबादी वाले 10 ऐसे शहरों के बारे में बताएंगे जो भारत में रहने के लिए बहुत ही अच्छे हैं। Ease of living index पहली बार 2018 में लॉन्च किया गया था। इस इंडेक्स में शहरों की शिक्षा व्यवस्था, शासन व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, आवास व्यवस्था, संस्कृति, जल आपूर्ति, बिजली, स्वास्थ्य व्यवस्था, सुरक्षा, पर्यावरण की गुणवत्ता, परिवहन, अपशिष्ट प्रबंधन जैसे प्रमुख मापदंडों के आधार पर शहरों को रैंकिंग दी जाती है। तो आइए जान लेते हैं भारत के 10 सबसे अच्छे शहरों के बारे में। तो आपसे एक निवेदन है कि यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो देखने के लिए चैनल JanKari junction जरूर सब्सक्राइब करें। नंबर दस, तिरुचिरापल्ली। इस सूची में दसवें स्थान पर तिरुचिरापल्ली शहर है, जो कि भारतीय राज्य तमिलनाडु में स्थित है। यह शहर कावेरी नदी के तट पर बसा हुआ है तथा अपने मंदिरों के लिए पूरे देश में प्रसिद्ध है। इस शहर में आपको इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सुविधा भी मिल जाएगी। तिरुचिरापल्ली शहर को त्रिची नाम से भी जाना जाता है। नंबर नौ, दावणगेरे। इस सूची में नौवें स्थान पर दावणगेरे शहर है, जो कि कर्नाटक राज्य में स्थित है। यह शहर कर्नाटक राज्य का सातवां सबसे बड़ा शहर है। नंबर आठ, गुरुग्राम। इस सूची में आठवें स्थान पर गुरुग्राम शहर है, जो कि हरियाणा राज्य में स्थित है। गुरुग्राम शहर प्रति व्यक्ति आय के मामले में भारत में तीसरे स्थान पर है। गुरुग्राम शहर ने भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में एक अलग ही पहचान बनाई है। यह शहर राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली एनसीआर का हिस्सा है। नंबर सात, गांधीनगर। इस सूची में सातवें स्थान पर गांधीनगर शहर है, जो कि गुजरात राज्य में स्थित है। यह शहर गुजरात की राजधानी भी है। चंडीगढ़ के बाद भारत का यह दूसरा ऐसा शहर था जिसे पूरी तरह प्लानिंग से बसाया गया था। गांधीनगर एशिया का सबसे ग्रीनेस्ट सिटी भी है, जो इस शहर को सबसे अलग बनाती है। नंबर छः, वेल्लोर। इस सूची में छठे स्थान पर वेल्लोर शहर है, जो कि तमिलनाडु राज्य में स्थित है। इस शहर को दक्षिण भारत के कुछ गिने चुने सबसे पुराने शहरों में से एक माना जाता है। नंबर पाँच, सेलम। इस सूची में पांचवें स्थान पर सेलम शहर है। यह शहर भी तमिलनाडु राज्य में स्थित है। सेलम तमिलनाडु का पांचवा सबसे बड़ा शहर है तथा यहाँ पर आपको कई पर्यटन स्थल भी देखने को मिल जाएंगे।
नंबर चार, काकीनाडा। इस सूची में चौथे स्थान पर काकीनाडा शहर है, जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। काकीनाडा एक पोर्ट सिटी है। शहर में कई सारे उर्वरक कारखाने मौजूद है, इस कारण इसे फर्टिलाइजर सिटी भी कहा जाता है। साथ ही यहाँ पर आपको कई सारे प्राचीन मंदिर भी देखने को मिल जाएंगे। नंबर तीन, सिलवासा। इस सूची में तीसरे स्थान पर सिलवासा शहर है। यह शहर केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव की राजधानी है। इस शहर में आपको कई प्राकृतिक पर्यटक स्थल घूमने को मिल जाएंगे। नंबर दो, भुवनेश्वर। इस सूची में दूसरे स्थान पर भुवनेश्वर शहर है, जो कि भारतीय राज्य उड़ीसा की राजधानी भी है। भुवनेश्वर शहर प्राचीन उत्कल राज्य के समय से राजधानी है। इस शहर में आपको कई ज़्यादा मंदिर देखने को मिलेंगे, साथ ही कई प्राकृतिक नज़ारे भी देखने को मिल जाएंगे। नंबर एक, Shimla. Ease of living index यानी रहने के लिए सबसे अच्छे शहर की सूची में पहले स्थान पर शिमला शहर है, जो कि भारतीय राज्य हिमाचल प्रदेश की राजधानी है। शिमला भारत का बहुत ही लोकप्रिय हिल स्टेशन भी है। शिमला को पहाड़ों की रानी के नाम से भी जाना जाता है। यह शहर पूरी तरह से प्राकृतिक दृश्यों से घिरा हुआ है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने भारत सरकार द्वारा जारी किए गए ईज़ ऑफ लिविंग इंडेक्स के आधार पर 10 लाख से कम आबादी वाले टॉप 10 शहरों के बारे में जाना। आगे भी ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल JanKari junction को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद।